तो है गाइस वेलकम बेक आज हम अन्बॉक्सिंग एन इनिशल रिब्यू करने जा रहा है रियल मी 7 को मैं एक्चली कोई भी चाइनिस मोबैल खरीद नहीं वाला था लेकिन मार्केट में कोई आप्शन ही नहीं है इस रेंज में इसलिए इसे मुझे खरीद ना पार रहा जब ज्यादा देर इसे यूज नहीं कर सकते है और इसका जो स्पेसिफिकेशन में आपको पता देता हूँ हीलियो जी 95 का प्रोसेसर है जो की गेमिंग प्रोसेसर है उसके बाद आपका जो कैमरा है और फ्रॉंट में आपको मिल जाता है सेक्षिन मेगा पिक्सल का कैमरा एंड जो चार्जिंग है यहाँ पर 30W फास्ट चार्जिंग मिलता है बहुत जल्दी चार्ज हो जाता है इसमें कोई प्रोब्लम नहीं होगा और बैटरी जो है 5000 में है जो की एनफ है में बोलूंगा पूरे दिन के लिए और इसका डिस्प्लेश डिस्प्लेश है जो की आपको 90 प्रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है और यह हमारा में डिवाइस तरीके से रखा हुआ है इससे देखिए यह देखने में देखने में सुन्दर है लेकिन बहुत हालका लग रहा है और वीक लग रहा है जासे बोलते है ना सॉलिट फिलिंग नहीं आता है डिवास का आप जाइक मिल जाता है देखिए गया फांच अट चोल डिस्प्ले है जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है नौस के इसाबसे तो में पन्छोल को ही प्रफर करता हो क्यकि धिस्प्रे को थोरा ज़्यादा बढ़ लगता है अगर पंच अलो होता है लेकि नौस्ट को थोरा डिस्प्ले का जो देखने में बहुत ही बुरा लगता है मेरे लिए यह मेरा पस्टनल ओपिनियन है आपका कुछ और भी हो सकता है यह आप स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं 6GB 64GB वाला है तो मेरा जो इनिशेल रिव्यू रहेगा इसके बारे में बहुत ही बोलूँगा इसका मीडियम से हेवी उस तक भी कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कैमरा भी ओके है इतना ज्यादा अच्छा मतलब डिटेलिंग नहीं है लेकिन हाँ अच्छा खासा इमेजेश एक लिक कर लाता है पिक्चर वीडियो भी आप 4K वीडियो 30 पिस तक रेकॉड कर सकते हैं तो दोस्तों इधास का वीडियो कोई भी क्वेरी है तो कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्ट वीडियो पे